जो आप वास्तव में चाहते हैं उसे आकर्षित करें। Law Of Attraction को दिन में 10 मिनट का समय देकर भी आप अपनी मनचाही जिंदगी आकर्षित कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसे लगातार इस्तेमाल करके भी इसके प्रभाव को बढ़ा सकते हैं। आज मैं आपको Law Of Attraction का एक बहुत ही इफेक्टिव routine बताने वाला हूं। आप अपनी सुविधा के अनुसार समय को बदल सकते हैं। सबसे पहले सुबह 7 बजे कल्पना करें। उठने के साथ आप अपने दिन के होने वाली घटनाओं के बारे में सकारात्मक तरीके से सोचें। 2 मिनट तक इसकी कल्पना करें। इससे आपको स्पष्ट रूप से पता चल जाएगा कि आप पूरे दिन में क्या करना चाहते हैं और साथ ही इससे आपकी दिन की शुरुआत भी बहुत अच्छी होगी। खुद को खुश, मजबूत और संतुष्ट देखें। उन सभी अच्छी चीजों की कल्पना करें जिन्हें आप करने की योजना बना रहे हैं। सात बज के दस मिनट पे अपने लक्ष्यों पर ध्यान दें। उठने के बाद कम से कम उस एक लक्ष्य के बारे में लिखें जिसे आप उसी दिन पूरा करेंगे। जब तक आपकी जिंदगी को बदलने का सवाल हो तब कोई भी लक्ष्य छोटा या बड़ा नहीं होता। जैसे कि आप काम पर एक नए सहयोगी से बात करने का या फिर कोई नई कला सीखने का संकल्प ले सकते हैं। साढ़े सात बजे Affirmations का अभ्यास करें। जब आप बाहर जाने के लिए तैयार हो रहे हो तब दर्पण में देखकर 30 सेकंड्स के लिए Affirmations को दोहराएं। कुछ सरल पर सकारात्मक चुनें, जैसे कि आज एक अद्भुत दिन होगा या मुझे विश्वास है कि मैं कुछ भी हासिल कर सकता हूं। 8 बजे अपनी योजना की चर्चा करें। परिवार या दोस्तों के साथ नाश्ता करते वक्त अपने लक्ष्यों की चर्चा करें। स्पष्ट रूप से और दृढ़ विश्वास के साथ बोलें। जैसे कि आप बोल सकते हैं, मैं जल्द ही अपने अपार्टमेंट को फिर से सजाऊंगा या मैं अपनी मनपसंद नौकरी ले लूंगा। साढ़े आठ, दयालुता के काम करें। जब आप काम पर जा रहे हो तब खुद को दयालुता के कुछ कार्य करने की चुनौती दें। अपनी सीट किसी और को दे दे, किसी के लिए दरवाजा खोल दे, खूबसूरत कपड़े पहने किसी अजनबी की तारीफ कर दे या अपनी सुबह की कॉफी खरीदते वक्त थोड़ी ज्यादा टिप दे दे।
नौ बजे सकारात्मक ऊर्जा फैलाएं। जब आप अपने सहकर्मियों से बात कर रहे हो तब जितना ज्यादा हो सके उतना सकारात्मक रहने की कोशिश करें। उन्हें बीते हुए दिनों के कुछ अद्भुत किस्से सुनाएं। उन्हें बताएं कि आप इस हफ्ते को लेकर क्यों उत्सुक हैं और दूसरों में अपनी रुचि दिखाएं। नकारात्मक बातें और शिकायतें करने से बचें। बारह बजे खुद के प्रति दयालु रहें। अपना अच्छा मूड बनाए रखने के लिए और साथ ही खुद को ऊर्जा से भरपूर रखने के लिए खुद के साथ लंच के दौरान दयालुता दिखाएं। पौष्टिक आहार लें, दूसरों से बातें करें और पाँच दस मिनट समय निकालकर फिर से अपने लक्ष्यों की कल्पना करें। दोपहर के एक बजे सकारात्मकता फैलाना जारी रखें। लंच के बाद काम करने की जगह पर ऊर्जा की थोड़ी कमी हो जाती है, तो आप दिन के अंत तक सकारात्मकता फैलाए रखने की कोशिश करें। अपने सहकर्मियों को प्रोत्साहित करें, दूसरों को नए परियोजनाओं के लिए प्रेरित करें, लोगों को अपने कौशल और उत्सुकता से भरे अनुभवों के बारे में बताते रहें। शाम छह बजे अपनी प्रगति पर ध्यान दें। जब आप परिवार या दोस्तों के साथ बैठे हों तो उन्हें अपने दिन की अच्छी चीजों के बारे में बताएं। कभी-कभी आपको लगेगा कि आप अपनी मनचाही चीजों को जल्दी और अच्छे तरीके से आकर्षित नहीं कर पा रहे हैं। चिंता ना करें, Law Of Attraction को काम करने में समय लगता है। रात नौ बजे मेडिटेट करें। रात में सोने से पहले एक शांत जगह पर मेडिटेट करें। अपने सांस पर ध्यान दें, अपने शरीर के हर मांसपेशियों को रिलैक्स करें, खुद में शांत महसूस करें। अगर आप ज्यादा विस्तृत रूप से मेडिटेट करना चाहते हैं तो ये उसके लिए सही समय है। रात दस बजे आभार पत्रिका में लिखें। आखिरकार Law Of Attraction बताता है कि एक जैसी चीजें एक दूसरे को आकर्षित करती है। अगर आप अपनी सकारात्मकता को लिख लेते हैं तो हो सकता है कि इसकी वजह से आपके आने वाले दिन बेहतर हो जाएं। हर उस चीज को लिख लें जिसके लिए आप आभारी हैं। हर छोटे से बड़े अवसर के बारे में लिखें। हर दिन पांच चीजें लिखने की कोशिश करें और उस आभार से जुड़ी सकारात्मकता को खुद को घेरने दें और उसके बाद इसी आभार की भावना के साथ सो जाएं।